हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सोशियोलॉजी का पेपर जो है हो चुका है। जैसा हमें अपडेट मिला है उस हिसाब से जो पेपर है सोशियोलॉजी का वह सरल था, अर्थात आराम से साठ से पैंसठ क्वेश्चन आराम से सही किए जा सकते थे। तो कट ऑफ जो है थोड़ा सा इस बार का पिछली बार से जो है एक दो क्वेश्चन या एक दो परसेंट जो है हाई जा सकता है। पिछली बार का जो कट ऑफ था, जनरल की बात करते हैं तो जनरल वालों के लिए लगभग यूजीसी नेट अर्थात नेट के लिए 200 नंबर्स थे, और वहीं जेआरएफ के लिए जनरल के लिए जो कट ऑफ था वह दो सौ, सॉरी, दो सौ अट्ठारह जेआरएफ का कट ऑफ था जनरल का। ईडब्ल्यूएस का जो है कट ऑफ पिछली बार जो था वह 184 आपका नेट के लिए था, और जेआरएफ के लिए 210 नंबर थे जो है जेआरएफ कट ऑफ। इसके बाद आ जाते हैं ओबीसी कैटेगरी के लिए। ओबीसी का जो कट ऑफ था पिछली बार नेट के लिए जो था वह 182 था, और जेआरएफ के लिए जो कट ऑफ था वह 198 था। तो ये हो गया। वही इसी से थोड़ा सा 4-5 नंबर कम जो है एससी का कट ऑफ था जेआरएफ का, और नेट के लिए जो एससी का कट ऑफ था वह लगभग 60% था, अर्थात 178 नंबर था। कितना? 178। तो ये तो हो गया कट ऑफ की बात। तो कट ऑफ लगभग इसी के आसपास रहेगी। जेआरएफ की कट ऑफ लगभग 75% के आसपास रहेगी जनरल के लिए, वही ईडब्ल्यूएस के लिए 72 मान के चलिए, और ओबीसी के लिए लगभग 70 मान के चलिए। मतलब दो सौ सौ, दो सौ तो रहेगा रहेगा कट ऑफ ओबीसी का इस बार का। कट ऑफ जो डिपेंड करेगा वह पेपर वन किसका कितना अच्छा गया है, जो जिस हिसाब से हमें पता चला कि पेपर वन टफ था, तो पेपर वन जिस हिसाब से जिसका जितना बढ़िया चला गया है उस हिसाब से कट ऑफ तैयार होगा। फिर भी जो भी पेपर वन में 28 से 30 क्वेश्चन लाता है तो उसका नेट आराम से हो जाएगा, जैसा कि सोशियोलॉजी का पेपर था। और 35 क्वेश्चन अगर जो कर लेता है पेपर वन में जिसका राइट आंसर है, और पेपर टू के लिए जो 72 से 75 क्वेश्चन जिसका सही है, ये हम जनरल की बात कर रहे हैं, तो उनका जो है जेआरएफ होने का सर्वाधिक चांस रहेगा। इसके बाद जैसा कि आपको अपडेट मिला है आंसर की कब तक आए, पंद्रह कब तक आएगी, तो पंद्रह जो है मार्च तक हमारा एग्जाम है चलने वाला है दिसंबर 2022 का। तो 15 मार्च कम से कम 10 से 15 दिन लेगा, 10 से 15 दिन लेगा आपका आंसर की के लिए। उसके बाद 5 दिन आंसर की चैलेंज करने के लिए देगा, उसके 5-6 दिन बाद ही आपको आपका रिजल्ट मिलेगा। मतलब इस प्रोसेस में लगभग एक महीने से अधिक लग जाएंगे कि रिजल्ट आने तक। तो 15 मार्च को हमारा एग्ज़ाम ख़त्म हो रहा है, तो पंद्रह अप्रैल तक आपका रिजल्ट जो है आ जाएगा। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जून के, जून दो हज़ार तेईस का जो एग्ज़ाम है उसकी अपडेट यूजीसी ने पहले ही दे दिया, अर्थात यूजीसी के जो चेयरपर्सन हैं उन्होंने पहले ही बता दिया कि जून का एग्ज़ाम जो है तेईस जून के आसपास से स्टार्ट होना है। तो इस हिसाब से जो है हमारा अप्रैल में ही जो है ऑनलाइन तो आंसर की, की बात कर चुके हैं। उसके बाद रिजल्ट कब आ सकता है इसकी बात हो चुकी है। उसके बाद फॉर्म कब से ऑनलाइन होंगे, तो इसके लिए हम जो है मिड अप्रैल अर्थात पंद्रह अप्रैल के बाद की डेट, पंद्रह से पच्चीस अप्रैल के बीच में फॉर्म जो है ऑनलाइन हो सकता है कि उस स्टार्ट हो जाए। तो पंद्रह से अर्थात अप्रैल में ही फॉर्म ऑनलाइन होगा, तब जाके आपका जून में एग्ज़ाम होगा। जहाँ तक दस मार्च तक इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराने की बात हुई थी, लेकिन यह पंद्रह दिन क्या हो गया, डिले। तो उसी हिसाब से जो है हमारा जो जून का एग्ज़ाम है वह डिले होकर जुलाई में हो सकता है। जुलाई और अगस्त के में जो है जून वाला एग्ज़ाम होने की संभावना है। उससे पहले कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि जो फॉर्म की डेट हो रहती है वह कितना भी कम दे तो आपको बीस से पच्चीस दिन का डेट यूजीसी नेट देता है, एन टी ए देता है कि फॉर्म आप ऑनलाइन इसके बीच कर लीजिए। तो इस प्रक्रिया में उसके बाद एक से डेढ़ महीने आपको गैपिंग देगा तैयारी के लिए, ताकि आप अच्छे से तैयारी कर सकें। तो आप सब जहाँ तक जानते हैं कि एक से डेढ़ महीने में कोई तैयारी नहीं कर सकता, जो कर रहे हैं वो पहले से ही कर रहे हैं, उनके लिए बेटर है एग्ज़ाम देना। तो इसलिए आप जो एग्ज़ाम इस बार वाला दिए हैं वो भी फिर से लग जाए, और जो नहीं दिए हैं वो भी अपना फिर से तैयारी स्टार्ट कीजिए। पेपर के अनुसार देख रहे हैं, जैसे नए नए कॉन्सेप्ट पूछे जा रहे हैं, जैसे बुक तो आपका मैंडेटरी है कि बुक से पूछा जाना है क्वेश्चन, थिंकर से पूछा जाना है, और थिंकर्स के से जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उनको जो है करंट से रिलेट करके पूछा जा रहा है। जैसे इस बार हमने पता चला कि आरसी, आरसी जो दिया है तो आरसी में जो है थिंकर्स पूछ लिए गए थे, आरसी में जो है थिंकर पूछे गए थे, जिसमें पहले आरसी में कामटे उमटे स्पेंसर स्पेंसर करके अर्थात समाज के उद्विकास के से चर्चा की गई थी, और दूसरा आरसी जो था वह आंदोलन से संबंधित था, उसमें के एस सिंह कर या जो उनके जो आंदोलनकारी प्रकार बताए हैं उनकी चर्चा की गई थी। तो आरसी इस बार का इजी था। और उसी तरह कथन एवं कारण वाले की जो क्वेश्चन दिए गए थे वह भी बहुत अच्छे खासे थे, मतलब उनको करंट से रिलेट करके दिया गया था। तो इस तरह आप तैयारी करेंगे। और नए नए जो थिंकर्स आ रहे हैं उसके लिए आप एक अलग से शॉर्ट नोट्स बनाइए। क्या उसके लिए आपकी उनके जो है जैसे बॉड्रिलार्ड हो गए, जिंग बैंग बैट, बर्गेस, नगरवाद, ये सब जो है इन सब की एक शार्ट नोट बनाइए ताकि आप उसको लास्ट टाइम मेमोराइज कर सकें। आप एक फुल नोट बनाइए, उसके बाद उनमें से जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं उनको शॉर्टकट में एक छोटा सा नोट्स बनाइए जिसको रिवीजन के पर्पज़ से बनाया जाना है चाहिए। तो ये सब कुछ दिशा निर्देश थे जो यूजीसी नेट के लिए ज़रूरी हैं। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। इससे पहले एक ज़रूरी सूचना, अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम वहाँ पे एक नई सीरीज लाने जा रहे हैं जिसमें हम नए नए थिंकर्स बेस जो है क्वेश्चंस बनाएंगे और इस बार का जो लेवल था यूजीसी नेट का उस हिसाब से हम आपको टेस्ट प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे ताकि आपको एग्ज़ाम में ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प मिल सके। और उसके अलावा हम जो है यूनिट वन से इस वीडियो पे छोटे-छोटे आपको मेमोराइज करने के लिए जो है वीडियोस मिलेंगे और फ्री में मिलेंगे। हम जहाँ तक कोशिश करेंगे कि सभी यूनिट से संबंधित जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं वह इस चैनल पे आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराया जाए। रही बात क्वेश्चन आंसर या पी वाई क्यू सेशन की, तो उन सब के वीडियोस ऑलरेडी इस चैनल पे पड़ चुके हैं तो उन्हें बार-बार नहीं कराया जाएगा। हाँ, एग्ज़ाम जब नज़दीक होगा उस समय प्रैक्टिस के लिए आपको क्वेश्चंस कराए जा सकते हैं, लेकिन इस बार हम नया कुछ करेंगे, ऐसे क्वेश्चन बनाएंगे जो कि एनटीए में का जो लेवल है उस लेवल से क्वेश्चन हो। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।